गाईज आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में स्वागत है और आज के इस वेडियो में हम बात कने वाले हैं कि Instagram के application में अगर आपको भी problem आ रहा है यहाँ पे लिखा हुए रहता है could not upload try again तो दोस्तो इस problem को आप कैसे ठीक कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए मैं आपको बताता हूँ दोस्तो उससे पहले दोस्तो अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक ने किया है तो लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे तो चलिएगा इसमें आपको बताता हूँ कि कैसा आप इस problem को solve कर सकते हैं तो आपको सबसे पहले अपने phone में play store को open करके सबसे पहले Instagram application को आपको update करना है जैसे ही आप Instagram application को update करते हैं उसके बाद आपको settings में जाना है settings में आने के बाद आपको application का option मिलेगा तो आपको यहाँ पे click करना है यहाँ पे click करने के बाद आपको manage apps का option मिलेगा तो आपको click करना है उसके बाद दोस्तों आपको search bar पे search करके यहाँ पे आपको Instagram करके लिक लेना है उसके बाद आपको इस वाले application पे click करना है उसके बाद दोस्तों यहां पे आपको क्या करना है सबसे पहले आपको सबसे नीचे में force stop करके एक option मिलता है तो आप जो है इस्टाग्राम के अप्लिकेशन को force stop कर लिजी force stop करने के बाद आपको storage का option मिलेगा तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको clear data का option मिलता है तो आप जो है clear data कर लिजे clear data करने के बाद दोस्तों बस आपकी problem solve हो जाती है और इस तरीके से आप जो है इस problem को solve कर सकते है तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like कर दीजे और चैनल को अभी तक आपने subscribe ने किया है तो हमारे चैनल को subscribe कर लिजे